हाय दोस्तों, Rajwant Singh Mohali property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। और जो आज का टॉपिक है ये एक केस स्टडी है। केस स्टडी क्या, एक प्रॉपर्टी है रेट जीरो प्रॉपर्टी हीरो। इसके ऊपर मैंने ये बनाई है वीडियो, ये बनाना चाह रहा हूँ। और ये प्रॉपर्टी जो है बडाली एक कस्बा है मोहाली से, जब हम सरहंद को जाते हैं, फतेहगढ़ साहब को जाते हैं, जहाँ अभी फतेहगढ़ साहब गुरु गोबिंद सिंह जी के बच्चे जो हमारे दसवें पातशाह, उनके बच्चे शहीद किए गए थे सरहंद में, तो वहाँ वो उसको फतेहगढ़ साहब आजकल नाम है उसका। ये मोहाली से सरहंद फतेहगढ़ साहब को रोड जा रही है, उसके ऊपर एक कस्बा पड़ रहा है बडाली। और ये प्रॉपर्टी जो इसमें ये मैंने मार्क की है, ये सब शॉप्स वगैरह बनी हुई है इसमें, ये सामने भी मार्केट ही मैंने दिखाई है। अब इसमें ये जो प्रॉपर्टी मैंने ये तीस नब्बे लिखा है और इसको जो मैंने डार्क करने की कोशिश की है, ये प्रॉपर्टी मिल रही है। हमने इससे आगे थोड़ा यहाँ पर जाके पहले, अभी थोड़ी देर पहले प्रॉपर्टी एक बेची है, उसकी मैंने वीडियो भी डाली थी। यहाँ पर जाके ये तकरीबन पचपन फीट बाई नाइन्टी फाइव फीट की थी, ये हमने बेची है अभी। और बेचने के बाद एक अनार सौ बीमार वाला काम हुआ। जब हमने बेच दी तो उसके बाद उसके बहुत ग्राहक आए। पहले हमें कहते थे कि आप इसमें आपने महंगी ले ली, ये ले लिया, लेकिन हमारा कॉन्फिडेंस ऐसा था कि हमने कहा भी चलो महंगी हो सस्ती हो, जो लेगी लेगी, अब बेचनी है। तो बेचने के बाद जब बिक गई तो उसके मेरा ख्याल यूट्यूब से ही, चैनल से ही इतने ज़्यादा फ़ोन आए कि यार ये प्रॉपर्टी हमें दे देते, हमें दे देते। उसी तरीके की ये प्रॉपर्टी अब तीस बाई नब्बे, बहुत ही आइडियल साइज़, पंद्रह बाई नब्बे के दो दुकानें निकल सकती हैं इसमें आराम से। और ये सिर्फ बारह या तेरह हज़ार रुपये गज में मिल रही है। सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये गज मांग रहा है बंदा, हो सकता है बारह या तेरह में मिल जाए। ये बीस हज़ार का रेट हो गया इसको। ये बारह तेरह हज़ार रुपये गज के हिसाब से लोग इसको पता नहीं क्यों नहीं ले रहे। प्रॉब्लम ये है कि सस्ती चीज़ हमें कभी भी अट्रैक्ट नहीं करती। कोई सब्जी हो, प्याज दो रुपये किलो हो, कोई नहीं खाता, अस्सी रुपये किलो हो जाए, सौ रुपये किलो हो जाए तो टीवी में भी ऐड चलती है, अखबारों में भी आता है। तो ये मतलब सस्ती चीज़ हमारा कभी भी ध्यान नहीं की थी। सो ये जो मतलब ये मैंने प्रॉपर्टी बताई है, ये काफ़ी सस्ती है और लोग जाते हैं देख के वापस आ जाते हैं, जाते हैं देख। जिस दिन ये प्रॉपर्टी किसी ने पारखू बंदे ने ले ली, किसी ने मतलब सुनार ने ले ली किसी ने, जो आदमी मतलब उसकी वैल्यू जानता है, तो हीरे की कीमत उस दिन पता लगेगी। तो ये प्रॉपर्टी जिस दिन कोई लेगा ये फिर बीस हज़ार रुपये में गज में बिकेगी, क्योंकि यहाँ पर कोई भी प्रॉपर्टी इसमें इससे सस्ता रेट ही नहीं है। मैं गारंटी देता हूँ, लिख के स्टाम्प पर लिख के देने को तैयार हूँ, इस प्रॉपर्टी से सस्ता रेट पूरे शहर में ही नहीं है। लेकिन सस्ती चीज़ हमें अट्रैक्ट ही नहीं करती, चाहे सब्जी हो, चाहे कोई कपड़ा हो, चाहे कुछ हो। कोई सस्ता कपड़ा हमें दिखाए तो शोरूम वाला दिखाता है, शर्ट सस्ती दिखाता है, हम कहते हैं नहीं नहीं इसको उठाओ यार। हम इस तरीके का हमारा माइंडसेट हो चुका है कि हम सस्ती चीज़ की तरफ ध्यान ही नहीं देते। सो दोस्तों, यदि आप प्रॉपर्टी कारोबारी हो, चलो ठीक है, आम आदमी को तो नहीं ध्यान दे रहा, आम आदमी नहीं ध्यान दे रहा, ठीक है। यदि आप प्रॉपर्टी कारोबारी हो और प्रॉपर्टी कारोबारी को तीन मैं बातें बताता हूँ। नंबर एक कैलकुलेशन, नंबर दो उसका कंपैरिजन ऑफ रेट, नंबर तीन मैनिपुलेशन। ये बेसिक चीज़ें तीन है जिसने आदमी ने real estate का काम करा। यदि आप प्रॉपर्टी कारोबारी तो फिर तो हमारा सोचना बनता है ना, चलो एक आदमी जो प्रॉपर्टी का कारोबारी नहीं है वो सोचे ना सोचे उसकी कोई बात नहीं, लेकिन आपका सोचना जरूर बनता है। अब जिस दिन ये डील हो जाएगी उस दिन हमें दस दस बार फ़ोन करेंगे लोग कि यार ये प्रॉपर्टी हमें ले दो, हमें ये ले दो, लेकिन अभी नहीं ले रहे। जिस दिन ये प्रॉपर्टी बुक हो जाएगी, कोई इसको व्यापारी इसको बुक कर लेगा, इसका एग्रीमेंट कर लेगा, उस दिन के बाद लोगों ने कहना है यार हम ले लेते तो अच्छा था, हम ले लेते तो अच्छा है। तो दोस्तों, कभी भी जब आप किसी भी बात पर ध्यान देते हो उससे अच्छे तरीके से ध्यान देके उसकी कैलकुलेशन करो, उसका कंपैरिजन ऑफ रेट करो, उसका मैनिपुलेशन करो। मेक हे वाइल सनशाइन्स, मतलब एक हम छठी किताब में, छठी क्लास में हम पढ़ते थे मेक हे वाइल सनशाइन्स भी, जब सूरज चढ़ा हो तो उसका फ़ायदा उठाना चाहिए। इसी तरीके से जब कोई अच्छी डील मिल रही है, ये अच्छी डील है, अच्छी डील मिल रही है, आपको फ़ायदा उसका उठाना चाहिए, लेनी चाहिए। आप उसको लेके उसको बेटर तरीके से डेवलप करके इसको तैयार करके बेच सकते हो। और ये बड़ी मज़े की बात है, जो ये, ये इसके साथ के ये, ये दोनों, दोनों में मोटरसाइकिलों की एजेंसी है। बड़े बड़े मज़े की बात है, उधर भी मोटरसाइकिल एजेंसी, उधर भी मोटरसाइकिल एजेंसी। ये नहीं कि ये उजाड़ में पड़ी है, लेकिन फिर भी लोग अपना इसके ऊपर ध्यान ही नहीं लगा रहे। और ये आप ये वीडियो देख रहे हो, आप ये जाओगे प्रॉपर्टी देखने जाओगे, देख लेना, आपको पसंद ना आए तो मेरे को जो जुर्माना लगाना है लगा देना आप। इतनी बढ़िया प्रॉपर्टी है, फ्यूचर के लिए अच्छी है, काम आने के लिए बहुत अच्छी है। सो ऐसी प्रॉपर्टी को हमने कभी भी हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए।
ये चैनल आपकी नॉलेज एनहांस करने के लिए, आपकी नॉलेज बढ़ाने के लिए ही है। आपको ऐसी वीडियो अच्छी लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखा करो कि हमें आपकी वीडियो बहुत अच्छी लगी। कोई और चीज़ पर नए पर आपको नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो। वीडियो अच्छी लगे लाइक करो, शेयर करो, अपने दोस्तों के साथ बात करो, ताकि ऐसी वीडियो से, ऐसी डील से आप फ़ायदा कमा सको। तो अपने मैं इसमें पहले, इससे पहले वीडियो में यही कहा था कि how to get rich through real estate, हमने real estate के से पैसा कैसे कमा सकते हैं इसके ऊपर बात किया करो। चैनल सब्सक्राइब कर लो, घंटी वाला बटन दबा लो, वीडियो लाइक कर दो, शेयर कर दो। फिर मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। आप अपना ध्यान रखो, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा India. Thank you very much. मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ।